अस्सलाम वालेकुम hope you all are good. आज मैं आप सबके साथ इटालियन pasta ट्राई करूँगी विद एन इंडियन टच। थोड़ा सा इंडियन तड़का भी ऐड करने वाली हूँ। तो ये बहुत ही मज़े का बना था। आजकल मैं थोड़ा pasta लवर हो गई हूँ। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम ठंडा ठंडा मौसम हो रहा है, इतने सालों के बाद मुझे pasta खाने का मन करा है तो मैं तरह तरह के एक्सपेरिमेंट्स कर रही हूँ, तो सोचा मैं आप सबके साथ शेयर कर लूँ। तो पहले तो मैंने four four table spoon oil लिया था और फिर उसमें two table spoon around finely chopped garlic add करके इसको अच्छे से सॉटे कर लिया था। अगर आपको चिकन स्टॉक ऐड करना है तो थोड़ा सा इसी वक्त ऐड कर दें, अगर आप नहीं ऐड करना चाहते हो तो स्किप कर दें। तो जैसे ही ये अच्छे से फ्राई होगा मैं इसमें चिकन डालूँगी। इस वाले पास्ते में चिकन डालना बहुत ज़रूरी है, चिकन बहुत ही टेस्ट देगा आपका pasta को, वरना आप इसको एग के साथ भी बना सकते हो, but it's better to use chicken. तो मैंने चिकन डाला है, मैंने थोड़ा चिकन डाला था क्योंकि मैं इसको तंदूरी के साथ खाने वाली थी। तो थोड़ा चिकन आपको जितना चाहिए उतना आप चिकन पीसेस छोटा छोटा कट करके डालें और फिर उसको अच्छे से सॉटे कर लें। फिर मैं अनियन लाइक हाफ़ अनियन अभी डालूँगी और हाफ़ अनियन मैंने बचा के रखा है, एंड में डालूँगी, क्योंकि जितना अनियन कच्चा होगा उतना आपका pasta को टेस्ट देगा। उसके बाद just like a name sake kind of a thing मैंने वन टीस्पून जितना जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला और उसको अच्छे से सौटे कर लिया। और फिर मैंने एक टमाटो को फाइनली ग्राइंड कर लिया था, अच्छे से उसका पेस्ट बना लिया था और वो ऐड करके मैं अच्छे से सौटे करूँगी। तब तक सौटे करूँगी जब तक टमाटो कम्प्लीटली रेड टर्न ना हो जाए और फिर मेरा ऑयल अलग हो जाए। तो फिर देखें मैंने अच्छे से इसको सौटे कर लिया है। ये परफेक्ट टाइम है टू ऐड आवर स्पाइसेस। तो टमाटो को ग्राइंड करके मतलब पेस्ट बना के इसलिए डालना है ताकि वो आपके pasta में अच्छे से एक कोटिंग दे और एक अच्छा सा टेक्सचर मिले। तो इसमें just for an Indian touch मैंने हाफ़ टी स्पून चिली पाउडर और हाफ से भी कम लाइक क्वार्टर टी स्पून गरम मसाला जस्ट फॉर अ टच मैंने डाला था। और ये डाल के मैं अच्छे से स्टिर कर लूँगी। अभी जो है आपका मसाला और जो बेस है वो बिल्कुल रेडी है। अब finally you have to add the veggies. Like मैंने थोड़ा सा ग्रीन अनियंस मतलब स्प्रिंग अनियंस डाले और फिर थोड़ा सा कैप्सिकम, जितना मेरा pasta को चाहिए था मैंने उतना डाला। मैंने अराउंड 400 ग्राम्स pasta लिया होगा तो मैं उस हिसाब से बना रही हूँ। तो फिर थोड़ा थोड़ा करके मैं सॉस ऐड करूँगी। Like I added soya sauce one table spoon और हॉट सॉस जो है वो आप सिर्फ वन टीस्पून ऐड करें, वो थोड़ा पंजेंट स्मेलिंग होता है, तो वन टीस्पून इज़ इनफ। फिर भी आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से उसको डबल ट्रिपल कर लें और फिर अच्छे से सॉटे कर लूँगी। मैं टोमेटो सॉस नहीं ऐड कर रही क्योंकि मैंने टोमेटो पेस्ट डाला है। और फिर मैं बाकी का अनियन डालूँगी और फिर कोरिएंडर डाल के मेरा बैटर मतलब बेस बिल्कुल रेडी कर लूँगी। और finally I am going to add in my pasta to it. Pasta मैंने 80% तक नम, बॉयल नमक डाल के अच्छे से बॉईल कर लिया है। मैंने कोई ऑयल ऐड नहीं किया है। अगर ऑयल ऐड करूँगी तो जो भी मसाला है वो कोट नहीं कर पाएगा। तो मैंने ऑयल ऐड किए बगैर उसको बॉईल करके ठंडा करके रखा था और फिर मैंने अपने मिक्सचर में डाल के मिक्स कर दिया। फाइनली मैंने लेमन स्क्वीज़ किया था। लेमन बस थोड़ा लाइक हाफ़ टी स्पून जितना लेमन जूस आप डाल लें और फिर स्टर कर लें। बस गर्मा गर्म आपका Italian pasta with Indian touch ready है। वैसे तो मेरे फ्रेंड्स को बहुत पसंद है। मैं खुद इतने सालों के बाद बना रही थी। तो see you all with my next recipes do try my recipe बहुत मज़े का बना था। बहुत ही सिंपल है इजी है। आप pasta को बॉईल करके फ्रिज में रख दें और मिक्सचर को जो भी बेस है उसको बना के अलग से बॉक्स में रख दें। जब भी आपका मन करे थोड़ा सा मिक्सचर ले, थोड़ा सा pasta ले, दोनों को कंबाइन करें, ओवन में हीट करें और फिर खा लें। तो ये बहुत वर्किंग लेडीज़ के लिए बहुत ही फ्रेंडली रेसिपी है। तो see you all with my next recipe. Till then take care, bye bye.